क्या सेल्फ स्टडी करने से मेरा नेट और JRF का एग्जाम क्लियर हो सकता है? मैं कितने घंटे पढ़ूं कि मेरा नेट और JRF हो जाए? मुझे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाना चाहिए या मैं पहले कॉन्सेप्ट्स की तरफ जाऊं? पेपर 1 पढ़ूं या पेपर 2 पढ़ूं? अगर आपके मन में भी ये सारे सवाल आ रहे हैं तो आप मेरे साथ इस वर्कशॉप में जुड़ें, जहां पर मैं आपके साथ शेयर करूंगी the strategies जिससे कि सेल्फ स्टडी से आप अपने किसी भी एग्जाम को क्लियर कर सकते हो। So hi everyone, myself Gulshan Akhtar, paper 1 faculty at BYJU'S Exam Prep, and मैं इस वर्कशॉप में डिस्कस करूंगी the strategies जिससे कि आप सेल्फ स्टडी करके अपने किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। सो मेरे साथ इस वर्कशॉप में जुड़ना नहीं भूलें 22 सितंबर शाम के 6 बजे। इसकी लिंक, इस वर्कशॉप की लिंक आपको कमेंट्स में प्रोवाइडेड है, आप जाके वहां से रजिस्टर करें। This workshop is completely free, but you will get to learn a lot from this workshop. So will be waiting for you all on 22 September शाम के 6 बजे। See you.